Good morning. आज हम पढ़ेंगे difference between business, profession and employment. इससे पहले हमने इन तीनों के मीनिंग पढ़े थे, तीनों के फीचर्स के बारे में पढ़ा। तो तीनों के मीनिंग अगर फीचर्स आते हैं, मीन, मीनिंग और फीचर्स अगर आपको आ गए हैं तो इन तीनों का आप जो है वो डिफरेंस भी बना सकते हैं खुद ही। तो चलिए हम करते हैं इसका डिफरेंस। कॉलम बना लिए हमने, सबसे पहला बेसिस, उसके बाद Business, उसके बाद Profession और उसके बाद Employment. सबसे पहला है कमेंसमेंट। कमेंसमेंट होता शुरू करना। Business को कैसे शुरू किया जाता है? When entrepreneur decide to start it, जब भी व्यवसायी चाहे इसे स्टार्ट कर सकता है। और Profession, after completing degree, getting certificate of practice. Profession को शुरू करने के लिए क्या चाहिए? एक तो आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए और दूसरे आपके पास जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए प्रैक्टिस का, जैसे डॉक्टर के पास, वकील के पास, फिर वो अपनी प्रैक्टिस जो है वो शुरू कर सकते हैं। Employment के लिए, Employment कैसे स्टार्ट होता है? After getting appointment letter. अगर आपको कहीं नौकरी मिल गई है तो पहले आपको अपॉइंटमेंट लेटर आएगा। अपॉइंटमेंट लेटर अगर आपके हाथ में है तो समझो आपकी नौकरी जो है वो स्टार्ट हो गई है। तो तीनों कैसे कैसे स्टार्ट होते हैं? Business शुरू करने के लिए आपको कोई ज़्यादा फॉर्मेलिटी की ज़रूरत नहीं है, जब चाहे बिजनेसमैन इसको शुरू कर सकता है। Profession जो है वो डिग्री कंप्लीट करने के बाद और सर्टिफिकेट हासिल करने के बाद ही इसको शुरू कर सकता है। और Employment को शुरू करने के लिए अपॉइंटमेंट लेटर जो है वो आपके पास होना चाहिए। सेकंड, क्वालिफिकेशन, योग्यता। Business के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए? No minimum qualification. Business शुरू करने के लिए किसी खास क्वालिफिकेशन का होना ज़रूरी नहीं है। कम पढ़ा लिखा व्यक्ति भी Business को शुरू कर सकता है। और Profession शुरू करने के लिए Profession, professional qualification training is required. Professional qualification होनी ही चाहिए। जिस Profession में आप गए हैं उसकी आपके पास जो है वो क्वालिफिकेशन होनी ही चाहिए और जो है वो ट्रेनिंग ज़रूरी है इसमें कि आपने प्रशिक्षण या ट्रेनिंग जो है वो ली हो, इसकी ये योग्यता है इसकी। और Employment के लिए qualification depend on the nature of job. आप किस तरह की नेचर कर, आप किस तरह की जॉब कर रहे हैं ये उस पर डिपेंड करेगी क्वालिफिकेशन Employment की।
थर्ड, इन्वेस्टमेंट, या इसको कैपिटल भी कह सकते हैं। कैपिटल रिक्वायर्ड, Business में Business करने के लिए आपको कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है और ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है according to scale of business. अगर आपका Business बड़ा है तो आपको ज़्यादा कैपिटल चाहिए और अगर आपका Business छोटा है तो आपकी थोड़ी कैपिटल से भी गुजारा हो जाएगा। और Profession के लिए लिमिटेड कैपिटल रिक्वायर्ड, इसके लिए भी कैपिटल चाहिए होती है लेकिन इसकी अपेक्षा थोड़ी कम, Business की अपेक्षा थोड़ी कम पूंजी इसमें चाहिए क्योंकि ट्रेनिंग वगैरह करने के लिए भी कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है। और third, no capital required, employment के लिए कोई कैपिटल नहीं चाहिए, उल्टा इसमें आपको सैलरी मिलती है। जब आप किसी के यहाँ सर्विस करते हैं, Employment कर रहे हो, आपको नौकरी मिली है तो आपको मंथली या वीकली या डेली आपको जो है वो सैलरी मिलेगी। रिस्क, Business में हाई रिस्क, Profession में लिटिल रिस्क और Employment में नो रिस्क। इसका अर्थ ये हुआ कि Business जब आप कर रहे हैं तो आपको रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। रिस्क का मतलब है लॉस भी हो सकती है, प्रॉफिट तो हो सकता है, साथ में लॉस का भी खतरा बना रहता है, उसको बोलते हैं रिस्क। और Profession में भी क्या होता है, रिस्क होता है लेकिन Business से थोड़ा कम होता है। आपने क्लिनिक खोला है, आप डॉक्टरी करके आए हैं, आपने अपने गांव में क्लिनिक खोला है अपना, थोड़े दिन बाद कोई और वहाँ पर डॉक्टरी करके आ गया और उसने क्लिनिक खोल लिया, तो अब आपके कस्टमर जो जो आपके पास आते हैं वो थोड़े बंट जाएंगे लोग, तो रिस्क तो उसमें भी आपको रहेगा कि आप थोड़े दूसरी तरफ चले जाएंगे। और Employment में <clears throat> no risk, लेकिन Employment में कोई रिस्क नहीं होता। आपने जॉब करनी है, बदले में आपको जो है वो सैलरी मिलती है, इसमें कोई रिस्क नहीं है। नेक्स्ट है ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट, हित का हस्तांतरण। Possible, not possible, not possible. अब इसका मतलब क्या हुआ ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट? मैं बिजनेसमैन हूँ, मैं बीमार हो जाती हूँ या कहीं मुझे जाना पड़ जाता है तो मैं अपनी जगह किसी और को बिठा के जा सकती हूँ। पॉसिबल है ये कि मैं ट्रांसफ़र कर सकती हूँ अपना इंटरेस्ट कि चल मेरी जगह आप बैठ जाओ, या कल को मैं अपना Business बेच भी सकती हूँ किसी और को। लेकिन Profession में not possible. Profession में अगर आप बीमार हो जाते हैं या कहीं आपको जाना पड़ जाता है तो आप अपने ब्रदर को कहेंगे कि आप, या अपने किसी रिश्तेदार को या अपने किसी दोस्त को कहेंगे कि थोड़े दिनों के लिए तू मेरे क्लिनिक पे बैठ जाए या मेरी जगह चला जाए हॉस्पिटल में, या मेरी जगह वकालत कर ले, या मेरी जगह कंपनी में चार्टर्ड अकाउंटेंट का काम कर ले, तो ये पॉसिबल नहीं है।
क्योंकि जिसका Profession है उसी को अपनी पर्सनल सर्विसेज देनी पड़ती है, कोई दूसरा ये काम नहीं करता। और उसी तरह Employment में भी ऐसा ही है, जिस व्यक्ति को रोज़गार Employment मिली है, नौकरी मिली है, वही व्यक्ति उस काम को कर सकता है। अगर उसको कहीं दूसरी जगह सर्विस मिल जाती है, वो अपने ब्रदर को या अपने किसी रिश्तेदार को कहता है कि तू मेरी जगह पुरानी जगह पर चले जाना, तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं है। ये किस में पॉसिबल होता है? सिर्फ Business में। वहाँ पर ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है, अपने हित का, अपने इंटरेस्ट का ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन ना तो ये Profession में पॉसिबल है और ना ही ये Employment में पॉसिबल है। ऑब्जेक्टिव, उद्देश्य, अब ये आपको खुद ही आता होगा। Business का ऑब्जेक्टिव क्या है? अर्न प्रॉफिट, यानी कि प्रॉफिट अर्न करना। Profession का क्या है? सर्विस मोटिव, पहले सेवा बाद में पैसा। और Employment का अर्न सैलरी, इसमें अपनी सेवाएँ, अपना काम करके, दूसरों के लिए काम करके जो है वो सैलरी अर्न की जाती है। इसके नेक्स्ट है कोड ऑफ कंडक्ट, आचार संहिता। No prescribed code of code of conduct. Business में कोई निश्चित कोड ऑफ कंडक्ट नहीं होता, कोई प्रेस्क्राइब नहीं किया हुआ है कि ये कोड ऑफ कंडक्ट जो है रूल रेगुलेशन मानने पड़ेंगे आपको Business में, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन Profession में प्रेस्क्राइब्ड बाय प्रोफेशनल एसोसिएशन, आपको याद होगा तो आपने इसके फीचर्स में पढ़ा था कि प्रोफेशनल एसोसिएशंस होती हैं, हर किसी की अपनी अपनी एसोसिएशन बनी होती है Profession में, तो उनके द्वारा जो प्रेस्क्राइब्ड किया गया होता है कोड ऑफ कंडक्ट यानी कि रूल और रेगुलेशन, वो प्रोफेशनल व्यक्तियों को मानने पड़ते हैं। और Employment में क्या होता है? Terms and condition of service contract are applicable on employees. इसमें कोड ऑफ कंडक्ट तो नहीं होता, लेकिन Employment की क्या होती हैं, कुछ टर्म्स कंडीशंस होती हैं सर्विस की, जो आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है अपने स्वामी के साथ, और वो जो है वो इस पर एप्लीकेबल होती हैं Employment पर। रिवॉर्ड, प्रतिफल या इनाम, Business को करने के बदले में जो मिलता है उसको बोलते हैं प्रॉफिट। Profession को करने के बदले में जो मिलता है वो होती है फीस। और Employment को करने के बदले में जो मिलता है उसका नाम होता है सैलरी या वेजेस। एम्प्लॉयज़ होंगे तो उनको सैलरी मिलती है, अगर लेबरर होंगे तो उनको जो नाम दिया जाता है, जो मिलता है उनको वेजेस। तो ये था difference between Business, Profession and Employment, जो कि बहुत इजी है और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.